दंग रह जाएंगे, हैरान हो जाएंगे अगर आप इसका इस्तमाल एक बार अपने चेहरे पे कर लेंगे तो पांच मिनट में चेहरे को साफ करके चेहरे को गोडा बनाने का खुबसूरत बनाने का एक बहुत ही आसान घरीलून उसका मैं आपके लिलाई हूँ जिसका रिजल देखके आप हैरान और दंग रहे जाएंगे दोस्तो वीरू थोए से भी अच्छे लगे है तो लाइक और कमेंट जूर कीजेगा वीडियो को लास्ट तक जूर देखे तो सबसे पहले हमें लेना है खाली बॉल में लगभग एक चमच शुगर यानि की चीनी किन को दोस्तो एक्स्फुलेट करने में शुगर जो है बहुत अच्छा होता है देट स्किन सेल की जो परत होती है उसको ये हटा देता है पूरी तरह से दूसरी चीज़ जो हम यहाँ पर ले रहे है वो है कॉफी पॉडर तो लगभग आधा चमच आपको यहाँ पर कॉफी का पॉडर लेना है कॉफी जो होता है दोस्तो डैमेज स्किन को रिपेर करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है स्किन जो है वो सन के कारण पॉलुशिंग कारण के कारण डैमेज हो गई है खराब हो गई है तो उसको यह रिपेर करता है उसके बाद हम यहाँ पर ले रहे हैं थोड़ा सा कोकोनट ओयल यानी की नारियल का तेल जो एक बहुत अच्छा मॉस्चराइजर है साथ में आपके स्किन को हील करता है इसमें बिटामिन E है जो स्किन को यंगर लुकिंग बिनाने में आपकी बहुत हेल्प करता है तो आपको यहाँ पर लेना है हाफ लेमन यानी की नीबू तो आपको आधा नीबू का रस इसमें डालना है और इसको एक बार थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए मिक्स करने के बाद दोस्तों आपको इसी नीबू के टुकरे पे इसको डाल कर अपने चेहरे पे अपने गरदन प लेमेंज होता है एक बहुत अच्छा skin whitening remedy होता है यह हमारे skin को निखारता है हमारे skin को गोड़ा करता है हमारे skin पर pigmentation dark fork को दूर करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है 2 मिट के लिए दोस्तों आपको अपने skin पर यह treatment करना है 2-3 मिट आप maximum कीजिए उसके बाद आप अपने skin को clean कर लीजिए अच्छे से skin को clean करने के बाद आपको यहाँ पर एक बहुत ही important step follow करना है इसके लिए आपको लेना है या फिर कपड़े से आप इस तरह से clean कर लीजिए उसका इस्तिमाल कभी भी हमें aloe vera का जब हम seven करते हैं उसमें भी नहीं करना चाहिए और skin पे भी नहीं करना चाहिए इसे toxin माना जाता है दुनिया की कोई भी skin से related problem है दोस्तों चाहिए skin dark हो गई है, dull हो गई है, pimple acne हो गई है, skin खड़ाब हो चुकी है, damage हो चुकी है, हमारी गलतियों के वज़े से भी skin खड़ाब हो जाती है सारी problem ये remedy दूर करते हैं, आपको दोस्तों चोटा सा aloe vera का टुकड़ा इस तरह से लेना है, इसके जो परत होती है, इसका जो skin होता है, इसको हटा लेना है तो आप येकीन मानीजिए, आपकी skin बहुत जाता खुबसुत हो जाएगा, इसको लगाने के बाद आपको चेहरे को धोना नहीं है, overnight आपको छोड़ना है इसे, next morning आप अपने skin में जो अंतर देखेंगे ना दोस्तों हैरान हो जाएगे, तो try जूरू कीजिएगा